तो बच्चों अब हम पढ़ेंगे न्यूमेरिकल्स ऑन एरर, ठीक है। तो जल्दी से टेक्स्ट बुक निकाल लीजिए, आपकी कॉपी पेन भी निकाल लो और आपको सॉल्व करना है मेरे साथ साथ, ठीक है। सो, पहला काम आपका क्या होगा, टेक्स्ट बुक का पेज नंबर कितना, पेज नंबर 14, ठीक है। सो पेज नंबर 14 निकाल लो बच्चों, और क्वेश्चन नंबर 3 का छठवां क्वेश्चन, ठीक है। सो कौन सा क्वेश्चन हम देखने जा रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 3 का 6। तो सबसे पहला काम क्या होगा बच्चों, आपको सभी फॉर्मूले लर्न है क्या वो बताना है। I hope कि आपको सभी फॉर्मूले लर्न हो गए होंगे और उसी के बेसिस पे हम आगे क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे सबसे पहला क्वेश्चन और उसको हम रीड करेंगे, और जैसे ही हम इस क्वेश्चन को रीड करते हैं तो हमें पता चलता है कि इसका गिवन क्या है। सो चलिए स्टार्ट करेंगे साथ में सॉल्व करना। सो यहाँ से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं बच्चों, in a workshop of a worker measures the length. तो हम क्या मेजर करने वाले बच्चों यहाँ पे, length of a steel plate of a vernier caliper, ठीक है। सो वर्नियर कैलिपर एक इंस्ट्रूमेंट है लेंथ मेजर करने का, और उसका लिस्ट काउंट हमें दिया गया बच्चों। सो लिस्ट काउंट हमने एक्यूरेसी पढ़ा था, आपको अगर याद आ रहा होगा तो, नहीं पढ़ा था तो याद करो, सिग्निफिकेंट फिगर पढ़ाया था मैंने, सिग्निफिकेंट फिगर अब वहाँ पे ये बताया था मैंने आपको। तो ये छोटी-छोटी बातें हैं बच्चों, आपको नोट करके रख लेनी है, लिख लो, accuracy directly proportional to significant figure. फिलहाल हमारा ध्यान रहेगा न्यूमेरिकल में। सो लिस्ट काउंट, ठीक है, कितना है 0.01 सेंटीमीटर। सो ये वैल्यू जो दी है इसे हमें लिखना होगा। काम पढ़ भी सकता है, नहीं भी पढ़ सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, okay. For such measurement of length, so length measure की जा रही है, हमने क्या लिखना है सबसे पहला काम अपना गिवन डेटा। सो लेंथ के लिए सिंबल क्या लेंगे बच्चों, एल ले लो। पहला लेंथ दिया है, दूसरा लेंथ दिया है, ऐसे करते करते कितने लेंथ दी है बच्चों, 4 लेंथ दी गई है। सो एल वन की वैल्यू बच्चों कितनी है, 3.11 सेंटीमीटर, 3.13 सेंटीमीटर, अगला है 3.14 सेंटीमीटर। आप देख सकते हैं मैं वैल्यू आपके क्वेश्चन से देख के लिख रहा हूं, आप भी लिखेंगे। सो नेक्स्ट वैल्यू 3.14 सेंटीमीटर। अब पूरे क्वेश्चन में अगर हम देखें तो कहीं पे भी एमकेएस नहीं है बच्चों, और इवन आंसर में भी आपको पता चल जाएगा कि सेंटीमीटर में ही निकालना है। सो आंसर को तो नहीं देखेंगे, बट हम क्वेश्चन को जरूर देखेंगे। क्वेश्चन पे कहीं पे भी मीटर नहीं है तो हम इसको कन्वर्ट नहीं करेंगे तो भी चलेगा, ठीक है। अब हम देखते हैं फाइंड क्या करना है। सो हमें फाइंड बच्चों क्या करना है, फाइंड सबसे पहला mean length, that is average. Mean का दूसरा नाम बच्चों क्या होता है, एवीजी लिख रहा हूं शॉर्टकट में, इसका नाम होता है एवरेज।
The mean absolute error. Okay बच्चों, सो मीन एब्सोल्यूट एरर भी हमने पढ़ा है। उसके बाद डायरेक्ट बोल रहे हैं बच्चों परसेंटेज एरर, बट हमको पता है डायरेक्ट परसेंटेज एरर निकलता नहीं है। सो हम स्टेप बाय स्टेप फाइंड करेंगे। तो सबसे पहला फाइंड क्या करना है बच्चों, नंबर वन क्या फाइंड करेंगे, मीन वैल्यू या तो mean length. So mean value find कर लो। उसके बाद बच्चों क्या फाइंड करना है बच्चों हमको, mean absolute error. So mean absolute error, ठीक है, मैं स्टेप बाय स्टेप लिख रहा हूं, अपनी कॉपी में लिख लेंगे। सो ये फाइंड कर लेंगे हम बाद में। मैं आपको पहला क्वेश्चन है बहुत डिटेल में पढ़ा रहा हूं बच्चों, सो आप ध्यान से इस चीज को समझिएगा। उसके बाद क्या फाइंड करना, परसेंटेज एरर डायरेक्ट नहीं निकलता बच्चों, अगर आपको फॉर्मूला याद होगा तो रिलेटिव एरर निकालना पड़ता है। सो नंबर थ्री, अब ये हमने निकाल लिया मीन एब्सोल्यूट एरर, तो नंबर थ्री हमको निकालना पड़ेगा बच्चों क्या, रिलेटिव एरर, जो कि इनका क्या होता है बच्चों, रेशियो। किसका, ये mean absolute error upon mean value is a क्या होगा, रिलेटिव एरर। अच्छा, सो यहाँ पे मीन डायरेक्ट नहीं निकलेगा, पहले तो एब्सोल्यूट एरर निकलेगा, तो मैं इसको नंबर थ्री कर देता हूँ बच्चों और इसको कर देता हूँ नंबर टू। सो उसके पहले क्या निकालना है, अगर हमको फॉर्मूला अच्छे से याद है तो पहले निकाल लो एब्सोल्यूट एरर, ठीक है बच्चों, डायरेक्ट नहीं हो पाएगा इसलिए ये निकाल लो। इसका नंबर लगा दो फोर और इसका नंबर लगा दो फाइव, यानी कुल मिला के ये पाँच मार्क या तो छः मार्क का सवाल है। सो काफ़ी बड़ा है, टाइम लगेगा, आराम से इसको आप सॉल्व करेंगे समझ के। नेक्स्ट क्या निकालना है बच्चों, परसेंटेज एरर। सो ये सभी वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो अब इतने बड़े स्क्रीन में तो पॉसिबल नहीं है, मैं ब्लैक स्क्रीन ला रहा हूँ, आप सब सभी चीज़ों को जल्दी से नोट कर लेंगे। तो ब्लैक स्क्रीन आ जाएगी, हम फॉर्मूला लगा के सॉल्व करना चालू कर देंगे। तो ब्लैक स्क्रीन आ गई। ओके, सो सॉल्यूशन आपका क्या होगा, सॉल्यूशन ये होगा बच्चों कि हम एक एक फॉर्मूला लगाएंगे और सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले क्या निकालेंगे, लेंथ की मीन वैल्यू। मैं ऐसा लिख रहा हूँ, ठीक है, या तो मैं शॉर्टकट में बच्चों एल एम भी लिख सकता हूँ। ओके बच्चों, so L M that is this, क्या होगा, L one plus L two plus L three plus L four. Question में चार ही वैल्यू दिए थे तो चार डिवाइड बाय कितना होगा बच्चों, अभी फिलहाल हम एन डाल दे या तो चार चलेगा, एन भी डाल दो या फोर डाल दो। वैल्यूज ऐड करेंगे, एल वन की वैल्यू बच्चों क्या थी, three point one one plus three point one three plus three point one four और फिर से एक बार थ्री पॉइंट वन फोर। डिवाइड कितने से करेंगे, चार रीडिंग थी तो चार से डिवाइड करेंगे। सो हमारा मीन आ चुका है बच्चों, कितना आ चुका है बच्चों mean, L M equal to, अब इस सबको ऐड करेंगे बच्चों आप लोग और सॉल्व करेंगे। तो फिलहाल मैं ऐड कर रहा हूँ, अब मैं ऐड नहीं करता हूँ, ऑलरेडी मैंने ऐड करके रखा है। सो मैं इसको मिटा देता हूँ, मैं यहाँ पे आंसर लिखता हूँ, इसको भी हटा देता हूँ। डायरेक्ट मेरा ये पहले वाले का आंसर आ गया मीन वैल्यू 3.13 सेंटीमीटर। आप सॉल्व करेंगे, ठीक है, ये कैलकुलेशन आपको सॉल्व करना है, डायरेक्ट देख के नहीं लिखना है क्योंकि आपको एडिशन आता है, आता है कि नहीं आता है, हाँ आता है, ठीक है।
ओके, सो नंबर टू, अब क्या निकालना है बच्चों हमको? एब्सोल्यूट एरर निकालना है। तो एब्सोल्यूट एरर निकालेंगे तो सबसे पहले निकालेंगे नंबर वन डेल्टा एल वन, फिर उसके बाद बच्चों डेल्टा एल टू, उसके बाद डेल्टा एल सॉरी थ्री, उसके बाद डेल्टा एल फोर। ये थ्री लिखा है बच्चों, इसको थोड़ा सा बराबर कर लो। ओके, तो ये वैल्यू रहती है बच्चों मॉड में, और मॉड ये इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, ध्यान से सुनो एक बार और। ये इसकी वैल्यू क्या रहेगी मॉड में, और मॉड में जो भी वैल्यू रहती है हमेशा पॉजिटिव आंसर आता है। सो क्या करेंगे हम, L mean minus L one, done बच्चों। नेक्स्ट फिर से एक बार मॉड में लिखेंगे सभी वैल्यूज, सभी वैल्यूज किस में लिखेंगे बच्चों, मॉड में, और सॉल्व करेंगे। एल मीन माइनस अब क्या आ जाएगा L two, L mean minus आ जाएगा एल थ्री, और एल मीन माइनस आ जाएगा एल फोर। वैल्यूज पुट कर दो बच्चों। एल मीन की वैल्यू क्या है, एल मीन की वैल्यू 3.13 है, माइनस एल वन की वैल्यू बच्चों देखो 3.11 दिख रही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, फिर एल मीन की वैल्यू 3.13 माइनस एल टू कितना है 3.13, यानी सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो जीरो आ जाएगा। फिलहाल इसको देखो, एल मीन की वैल्यू 3.13, 3.13 माइनस करो, एल थ्री कितना है बच्चों 3.14, और यहाँ पे भी 3.14, ठीक है। सॉल्व कर लेंगे, कितना आ जाएगा सब्ट्रैक्शन बच्चों इसका आ गया 0.02, ठीक है। मॉड में रखो या तो मॉड के बाहर, ठीक है। ये आ जाएगा जीरो, ये सेंटीमीटर यूनिट मत लगाओ, मतलब लगाओ यूनिट लगाना पड़ेगा बच्चों। इसको सब्ट्रैक्ट करो 0.01 सेंटीमीटर सब्ट्रैक्शन आ जाएगा, इसका सब्ट्रैक्शन 0.01 सेंटीमीटर आ जाएगा। तो बच्चों हमारे पास एब्सोल्यूट एरर आ गए हैं, इन सभी को आप लिख लो, स्क्रीन पे जगह नहीं है, मैं फिर से एक बार ब्लैक स्क्रीन लाऊंगा इसको मिटाकर। ओके, सो निकाल ली गई ये वैल्यू। नंबर थ्री निकाला जाएगा बच्चों, मीन एब्सोल्यूट एरर, ठीक है बच्चों, ये निकालेंगे हम। Okay, so mean absolute error मतलब क्या हो जाएगा, डेल्टा मीन निकालना है हमें, ए मीन, ठीक है, डेल्टा लगा दिया मैंने, मीन। ओके, क्या होगा, सभी एब्सोल्यूट एरर का, सॉरी मैं एल लिखूंगा, मैंने फॉर्मूले में लिया था ये, ये मैंने फॉर्मूले में लिया था, बता देता हूँ आपको फिर से एक बार, मैं इसको मिटाने जा रहा हूँ बच्चों, क्योंकि जो मैंने लिखा था वो फॉर्मूला का सिंबल ए था, मुझे एल लेना था। सो मैं फिर से लिख देता हूँ, कोई बात नहीं, मीन एब्सोल्यूट एरर, ठीक है। ओके, सो क्या होगा, डेल्टा एल एम, ठीक है, क्या करेंगे, सभी एब्सोल्यूट एरर को It is a sum of, ठीक है, it is a sum of individual absolute error per unit number of observation, per unit number of observation कितने हैं, 4 है। सभी वैल्यूज को ऐड की जाए, क्या आया था पहला 0.02 आया था, बाद में 0 आया था, बाद में 0.01 आया था, बाद में 0.01 डिवाइड बाय 4। सबको हमने किया ऐड बच्चों, कितना आया ऐड करके आपको पता है, अ, 0.04 डिवाइड बाय 4। सो मेरा मीन एब्सोल्यूट एरर कितना आ जाएगा, 0.01 सेंटीमीटर। आई होप कि आपको चीजें क्लियर हो रही है। नंबर 4 हमें क्या निकालना है बच्चों, relative error. So relative error मतलब क्या, द रेशो ऑफ किसका, ये इसका। सो ये क्या है, ये क्या है बच्चों जल्दी बताओ मुझे, क्या ये, अरे स्क्रीन चली गई, ओके फिर मैं फिर से लिखता हूँ, स्क्रीन चली गई गलती से। रिलेटिव एरर आप लिख लेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो रिलेटिव एरर बच्चों क्या है, क्या आएगा जल्दी बताओ मुझे। The ratio of mean absolute error to the mean value is the relative error. दोनों मीन का रिलेटिव ले लो, ठीक है। सो दो मीन लिया हमने, एब्सोल्यूट ऊपर मीन नीचे। इसकी वैल्यू बच्चों आई थी 0.01 सेंटीमीटर अपॉन सेंटीमीटर कैंसिल हो जाएगा बच्चों। और इसको जब आप सॉल्व करोगे, आपके पास अभी सॉल्व करने के लिए क्या है, आप खुद से सॉल्व करो या तो कैलकुलेटर यूज करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है फिलहाल, क्योंकि आपके पास लॉग टेबल की फैसिलिटी नहीं है, क्योंकि मैंने लॉग टेबल पढ़ाया नहीं है। जब मैं पढ़ाऊंगा तो आपको समझ जाएगा वैल्यू निकलती कैसे है। तो फिलहाल कैलकुलेटर भी यूज़ करेंगे तो चल जाएगा, बाद में नहीं करना है, ठीक है, अभी कर सकते हो कुछ दिनों के लिए। तो आपने इसको सॉल्व किया, ये पूरी वैल्यू सॉल्व की बच्चों। तो ये वैल्यू सॉल्व करने के बाद क्या आया आपका 0.32। ओके, तो अब हमको निकालना क्या है बच्चों, परसेंटेज एरर। हमें क्या निकालना है, percentage error. So relative error expressed in percentage, relative error expressed in percentage, मैं मल्टीप्लाई कर दूं, मैं इसको बराबर कर देता हूं, ठीक है, इनटू 100%। रिलेटिव एरर कितना है बच्चों, 0.32, और ये क्या होता है, 100 and ten to power two percentage. जब हम इसको 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा बच्चों, 32%। आई होप कि आपको चीजें क्लियर हो रही है अच्छे से, ठीक है। ओके, सो हम अपनी टेक्स्ट बुक का आंसर एक बार चेक कर लेंगे।
क्या ये आंसर आता है? ये मेरा गलत तो नहीं हो गया रिलेटिव एरर? मुझे देखना पड़ेगा बच्चों। I think ये मैं देख लेता हूँ एक बार आंसर इसका कितना आता है। मेरा गलत हो गया शायद, थोड़ा सा गलती है, कोई बात नहीं, मैं इसको सही भी कर सकता हूँ। आप भी अपना खुद से सही करेंगे। 0.01 डिवाइड बाय 3.13 कितना आता है? 0.031। ओके, सो ये मैं मिटा देता हूँ इसको। आ, ये क्या हो गया? ओके, इसको हटा दिया जाए। ओके ठीक है, मैं बताता हूँ आपको। रिलेटिव एरर चौथा नंबर ना, सो रिलेटिव एरर मेरी जो वैल्यू डिवाइड थी बच्चों थोड़ा गलत हो गया कैलकुलेशन, कुछ आंसर कुछ और आ रहा है उसका। सो मैं लिख देता हूँ आपको delta L M divide by L M, value क्या थी बच्चों वो आ, क्या था? हाँ, 0.01 centimetre divide by 3.13 centimetre. Centimetre centimetre cancel, क्या बच गया बच्चों? 0.01 डिवाइड बाय 3.13, और इसको डिवाइड कर दो तो मेरा रिलेटिव एरर आ रहा था बच्चों, इसको डिवाइड कर देंगे तो मेरी वैल्यू आ रही थी 0.0032, इतना आ रहा था बच्चों। सो ये रिलेटिव एरर आ रहा था मेरा, ठीक है। अब मैं निकालूंगा परसेंटेज एरर। सो यहाँ निकालता हूँ परसेंटेज एरर, क्या आएगा पांचवा परसेंटेज एरर क्या हो जाएगा? Relative error, relative error into hundred percent. जगह कम है बच्चों, मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है। रिलेटिव कितना है? 0.0032 डन बच्चों, इंटू क्या होगा? 100 यानी ten to power two, multiply कर दो, 10 जीरो है तो पॉइंट कहाँ जाएगा? राइट, तो पॉइंट थ्री टू आ जाएगा। I hope कि ये छोटे छोटे कैलकुलेशन आपको आते हैं। सो ये आपका क्या है बच्चों? Answer done. Next question, question number 2, that is this. Page number निकाल लो बच्चों जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 15 करने जा रहे हैं हम, सॉरी पेज नंबर 15 में क्वेश्चन नंबर 3 करने जा रहे हैं हम, ठीक है। और उसमें भी कौन सा? आठवां क्वेश्चन। सो ये आपको निकाल लेना है टेक्स्ट बुक से। अब हम चलेंगे गिवन चालू करेंगे। सो ओहम्स एक्सपेरिमेंट है, रेजिस्टेंस की वैल्यू दी है। सो हमारा गिवन क्या होना चाहिए बच्चों, आपको पता है कितने रेजिस्टेंस है, 1 2 3 4, 4 ही है। सो आर वन रेजिस्टेंस के नाम का आर लेते हैं बच्चों। सो 4 रेजिस्टेंस 4 वैल्यू लिखेंगे आप यहाँ तक, ठीक है। चलो जल्दी जल्दी वैल्यू लिखना चालू कर दो। क्या क्या वैल्यूज आएगी बताओ मुझे, जो है आपके सामने स्क्रीन पे वही वैल्यूज लिख रहा हूँ मैं। तो 6.12 ओहम, 6.09 ओहम, 6.22 ओहम, देख के वैल्यू पुट कर रहा हूँ मैं सभी। ये फाइंड क्या करना है बच्चों, फाइंड हम सब डिटेल में करते हैं। तो नंबर 1 फाइंड करेंगे हम, एवरेज वैल्यू देख सकते हैं आप, ये डायरेक्ट मीन बोल रहा है, बट हमको पता है मीन के पहले क्या क्या निकालना पड़ता है। ये मीन एब्सोल्यूट एरर डायरेक्ट बोल रहा है। सो हमारी हैबिट क्या क्या निकालेंगे पहले, मीन वैल्यू, Number two absolute error, step by step करने में मजा ही अलग है बच्चों, आंसर प्रॉपर एक्यूरेट आता है। Number three mean absolute error, तो फाइनली ये मीन एब्सोल्यूट एरर आपका निकल जाएगा। आप देख सकते हैं क्वेश्चन में भी वही डिमांड कर रहा है, ठीक है। तो डायरेक्ट नहीं निकलता है, पहले मीन निकाल लो वैल्यू का, एब्सोल्यूट एरर निकालो, देन आप निकाल सकते हो मीन एब्सोल्यूट क्या एरर। नंबर फोर क्या निकालना पड़ेगा फिर आपको, रिलेटिव एरर, ठीक है, equal to question mark, equal to question mark, equal to question mark. Next five आपको क्या निकालना है बच्चों, percentage error equal to question mark. तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन में ये हमको फाइंड करना है। सो डायरेक्ट तो निकलता नहीं है, स्टेप बाय स्टेप निकालना पड़ता है, तो हम स्टेप बाय स्टेप निकालेंगे। मैं ब्लैक स्क्रीन दिखाऊंगा आपको, उसमें मैं डिटेल में सॉल्व करूंगा, यहाँ पे जगह नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन को सॉल्व करना। सबसे पहला फाइंड करके देता हूं मैं बच्चों आपको, फाइंड नंबर वन। क्या बच्चों, आ, मीन, मीन वैल्यू किसकी, रेजिस्टेंस की। तो रेजिस्टेंस के नाम का आर होगा और मीन वैल्यू के लिए आर मीन लिख लो, या तो आप ऐसा शॉर्टकट में लिख सकते हो, चल जाता है। अब क्या करेंगे बच्चों, सीधा R one plus R two, ये फॉर्मूला लिख रहा हूं, R three R four divide by चार रीडिंग है, डिवाइड बाय फोर। तो सभी वैल्यूज को ऐड किया जाए फटाफट। आर वन कितना है बच्चों, पुट करो six point one two plus six point zero nine plus six point two two plus six point one five. सभी यूनिट ओहम में है तो आंसर ओहम में रहेगा। सबको ऐड कर दिया जाए और डिवाइड बाय फोर कर दिया जाए, सो आपका आंसर आएगा six point one four five centimetre. So ये आपका क्या आ गया, रेजिस्टेंस ऑफ मीन वैल्यू इतना आता है। ये कैलकुलेशन बच्चों, एडिशन वगैरह चीज आप क्या करेंगे, खुद से करेंगे, ठीक है। सो ये सब चीजें आप खुद से करेंगे। चलिए स्टार्ट करेंगे न्यूमेरिकल। ओके, सो ये मैं ब्लैक स्क्रीन फिर से ला देता हूं। अब नंबर टू फाइंड करेंगे बच्चों। क्या है नंबर टू, मीन निकाल लिया, अब एब्सोल्यूट एरर निकाल लो, ठीक है। हाँ, so absolute error number one that is this, उसके बाद ये, उसके बाद ये, फिर उसके बाद ये। ओके, क्या हो जाएगा, मीन से माइनस करना पड़ता है, मॉड लिया जाता है, आपको पता है, हम उसको मॉड में लिखा करते हैं। माइनस में अगर वैल्यू आ गई तो भी हम पॉजिटिव में लिखेंगे। सो मीन से आर वन माइनस करेंगे, दूसरे में मीन से are to, फिर मीन से आर थ्री माइनस, फिर मीन से R four minus. Value put करेंगे, क्या आएगा, मीन की वैल्यू क्या थी बच्चों, सिक्स पॉइंट वन फोर फाइव, ठीक है। मैं ये ऐसे बॉक्सेस लगा देता हूँ, six point one four five six point one four one four five, ये मॉड लग रहा है बच्चों, ये सब मॉड है, ठीक है, six point one four five. So R four कितना है बच्चों, R four six point one five, R three कितना है बच्चों six point two two, next R two कितना है बच्चों सिक्स पॉइंट जीरो नाइन, ठीक है, पॉइंट बराबर लगा दो बच्चों, ओके नेक्स्ट और आखिरी सिक्स पॉइंट वन, चलो ठीक है, six one, sorry R one put कर दिया। अब सब्ट्रैक्ट कर लो बच्चों, सब्ट्रैक्ट करने के बाद क्या आएगा सर, जो भी आंसर आएगा क्या आएगा, पॉजिटिव में आएगा। मॉड के बाहर आंसर किस में आता है, पॉजिटिव। जो भी आंसर आएगा बच्चों किस में आएगा, पॉजिटिव में आएगा। आंसर अगर माइनस में भी आ रहा है तो पॉजिटिव में लिखना है हमको, क्योंकि हम मॉड के बाहर लिख रहे हैं, देख सकते हैं आप मॉड में नहीं लिख रहे हैं। सो मॉड में आंसर पॉजिटिव चलता है, आंसर माइनस में आ गया तो भी पॉजिटिव में लिखना है क्योंकि ये मॉड में रिप्रेजेंट हो रहा है। So mod is always positive, या फिर मैग्नीट्यूड हमेशा क्या होता है बच्चों, पॉजिटिव। तो सब्ट्रैक्शन के आंसर्स लिख लिए गए हैं। अब आपको पता है कि नंबर थ्री क्या निकालना है। सो नंबर थ्री बच्चों आपका होता है मीन एब्सोल्यूट एरर, ठीक है। सो मीन एब्सोल्यूट एरर कैसे निकालेंगे, delta R mean that is this, सभी को ऐड कर दो बच्चों, आंसर आपका रेडी है। सबको ऐड करेंगे, डिवाइड बाय फोर, क्या क्या वैल्यूज ऐड होगी, zero point zero two five plus, जगह नहीं है बच्चों, देखो यहाँ जगह नहीं है, मैं यहाँ लिख रहा हूँ डेल्टा आर एम, क्या लिखूंगा, zero point zero two five plus zero point zero five five plus, अरे यार जगह नहीं है, ठीक है एक काम करता हूँ मैं ब्लैक स्क्रीन अब लिखता हूँ, ठीक है। सो मैं क्या निकाल रहा हूँ बच्चों, नंबर थ्री मीन एब्सोल्यूट, ठीक है, mean absolute error, okay. So delta R M क्या हो जाएगा, सबको ऐड करो, delta R one plus delta R two plus delta R three plus delta R four plus delta R five, ठीक है, सॉरी आर फाइव तो नहीं है बच्चों, डिवाइड बाय फोर। तो डेल्टा आर वन की वैल्यू थी बच्चों zero point zero two five, delta R two की वैल्यू बच्चों ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव फाइव, ठीक है, और उसके बाद था ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन फाइव, और डेल्टा आर फोर था बच्चों कितना, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ऐसा। डिवाइड बाय कितना करेंगे बच्चों, फोर, और जब आप इसको ऐड करोगे तो आंसर आ जाएगा one point point one six zero divide by four, ठीक है। और ये सब रेजिस्टेंस का यूनिट क्या था बच्चों, ओहम में, तो यूनिट रहेगा ओहम zero point zero zero six five. So ये आ गया आपका आंसर, ठीक है। सो आप यहाँ आंसर को मैच कर लो, देखते हैं कितना आता है, तो आंसर बराबर आ रहा है, ठीक है। सो I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी।
सॉरी गलत हो गया शायद, आंसर 0.04 आता है, मैंने एक बार चेक किया तो आंसर ये आता है। कितना आ रहा था एडिशन, 0.160। मैंने आंसर देखने में गलती कर दी बच्चों, मैंने ऑलरेडी सॉल्व करके रखा था, बट जो मैंने आंसर अभी देखा है वो करेक्ट आंसर है बच्चों, ये आंसर आता है, ठीक है। अब नंबर हमें क्या निकालना है, 4। क्या निकालना है बच्चों, रिलेटिव एरर। क्या होता है बच्चों, mean absolute error divide by mean value, ठीक है। सो कितना था ये, 0.04 डिवाइड बाय आर एम कितना है बच्चों, 6.145। जब आप इसको डिवाइड करोगे, ठीक है, सो कितना आ जाएगा, 0.0065। तो ये था बच्चों, ठीक है। सो होगा क्या बच्चों, यहाँ पे ओहम है, यहाँ पे ओहम है, सो ओहम ओहम कैंसल, तो यूनिट हट जाएगा, ठीक है। सो यूनिट रिलेटिव एरर का होता नहीं है। तो अब हम सॉल्व क्या करेंगे बच्चों, अब हम सॉल्व करेंगे इंपॉर्टेंट वाला, जो कि लास्ट में परसेंटेज एरर। अब आपने समझ लिया होगा परसेंटेज एरर निकालने के लिए हमें सब कुछ तो निकालना ही पड़ता है, यानी इतना सारा निकालना पड़ता है परसेंटेज एरर के लिए, ठीक है। सो फॉर्मूला पता है, relative error expressed in percentage, ठीक है। सो 0.0065 को मल्टीप्लाई कर दो 100 यानी टेंस टू पावर 2 कर देंगे, दो पॉइंट शिफ्ट हो जाएगा, ये आंसर आ जाएगा इन परसेंट। पॉइंट के पहले कुछ नहीं रहता है तो क्या रहता है बच्चों, 0। सो आई होप कि आपको समझ गया। तो ये था आपका आंसर, ये आंसर मैच। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों आपका होमवर्क है आपकी टेक्स्ट बुक में, तो आई होप कि आप ये क्वेश्चन खुद से करेंगे, ठीक है। सो आप समझ गए होंगे कि आपको क्या करना है। अब ये जो टॉपिक था रिड्यूस था तो हम इसको कवर नहीं कर रहे हैं, किसी को डाउट डिफिकल्टी हो एक्स्ट्रा है ये सब, ठीक है, इस साल के रिड्यूस सिलेबस का पार्ट है, तो हम इस चीज़ को नहीं पढ़ रहे। किसी को अगर पढ़ना है तो जब क्लासेस चालू हो जाए तब हम पढ़ेंगे। तो फिलहाल आज के लिए बच्चों इतना काफ़ी है। सो आज करेंगे इतना, बाकी करेंगे नेक्स्ट टाइम। Thank you.